मकान मालिकों को घर छोड़ने का नोटिस भेजा है। इसके अलावा अन्य घरों पर भी उसकी दावेदारी की तैयारी है, जिसको लेकर स्थानीय लोग बेहद परेशान हैं। हालाँकि हाईकोर्ट से वक्फ बोर्ड के नोटिस पर स्टे लग चुका है, लेकिन इसके बावजूद सुन्नी वक्फ बोर्ड की मनमानी जारी है। वो लोगों को धमका रहे हैं। स्थानीय जनप्रतिनिधि भी इस पर कोई सुनवाई नहीं कर रहे हैं। इससे आला अधिकारियों के पास भी शिकायत जो है वो दर्ज कर दी गई है, लेकिन इन लोगों को सुनने वाला कोई नहीं है। वहां से परेशान लोगों से बात की है इंडिया न्यूज के सहयोगी रितेश मिश्रा ने।
किसी जगह पर आप अपने बचपन से रह रहे हो, दशकों गुजर गए हों, आपके दादा परदादा सैकड़ों साल से रहते हों और अचानक आपके पास एक नोटिस आए और आपके ही घर से आपको बेदखल करने की बात हो, तो सोचिए कि उस घर के लोगों पर क्या गुजरेगी, वहां के रहने वाले लोगों पर क्या गुजरेगी। एक बार फिर से हम कहानी बता देते हैं। दरअसल हम पटना से 30 किलोमीटर की दूरी पर स्थित फतुहा में मौजूद हैं। गोविंदपुर ये इलाका है और यहाँ पर देखिए कि WAQF बोर्ड, सुन्नी वक्फ बोर्ड की एक मनमानी निकलकर सामने आई है और पूरे देश में इस वक्त सुर्खियों में है। ये खबर हमने पहले भी दिखाई थी, लेकिन जब तक लोगों को न्याय नहीं मिलेगा खबर हम सैकड़ों बार दिखाएंगे। तो देखिए कि अगर ऐसे छोटे-छोटे बच्चे, देखिए एकदम छोटे-छोटे बच्चे, देखिए मासूम बच्चे हैं, अगर ये अपने घर में रह रहे हैं, इन्हीं घरों को अपना घर मान रहे हैं, इन्हीं घरों में इनका जन्म हुआ, इनके पिताजी लोगों का जन्म हुआ, इनके दादा परदादा इसी धरती पर उनका जन्म हुआ, यानी सैकड़ों साल से उनकी कई पीढ़ियां इस इलाके में रही और अचानक अगर बोल दिया जाए कि नहीं घर खाली करो, क्या गुजरती होगी आप समझ सकते हैं। और ये मनमानी है वक्फ बोर्ड की। लिहाजा हम इस गांव में एक बार फिर से मौजूद हैं और देखिए कि इन इतनी ज्यादा दहशत है कि बारिश हो रही है, उसके बावजूद यहाँ के लोग पहुंचे हुए हैं अपनी बात कहने को लेकर कि घर खाली हो रहा है, घर खाली करने के लिए नोटिस जारी किया गया है और घर खाली करने को लेकर मन में इतना ज्यादा इनके डर समा गया है कि लोग आज देखिए कि बारिश की परवाह भी नहीं किए हैं, छोटे-छोटे बच्चे भी हैं, जीतिया पर्व है, उसके बावजूद जो महिलाएं हैं, भूखी प्यासी महिलाएं हैं, वो भी यहाँ पर मौजूद हैं, उन्हें भी दिखाएं, क्योंकि सबके मन में खौफ है कि कब घर खाली करना पड़ जाए, कोई नहीं जानता है। ये बताइए कि अभी क्या चल रहा है?
क्या चल रहा है सर, अभी तक तो डर से बोर्ड नहीं हटाया है। उसका कहना है कि दस दिन मीडिया वाला का क्या कर लेगा, हम मेरा फिर राज है। सरकार कहाँ गेल है, उसको आंख नहीं है। वो कह रहा कि सरकार क्या करेगा, मेरा राज है।
जाना, घर छोड़ के जाइएगा?
कैसे जाएंगे? अरे वो अब मर जाएंगे, कट जाएंगे, घर कैसे हम छोड़ेंगे? हमारा खरीदगी है, रजिस्ट्रेशन कहिए तो हम बंदोबस्ती कागज हम आपको हम दिखला देंगे, रजिस्ट्री अखनी हम।
तो नोटिस फिर कैसे आ गया?
तो नोटिस आ गया तो WAQF बोर्ड डाल दे था ना, बक नोटिस आ गया है, है हम दान देवे नहीं किए हैं, हम लिखवे नहीं गए तो वक्फ बोर्ड का जमीन कैसे हो जाएगा?
हम्म, देखिए बहुत उम्दा सवाल है। बताइए कितने साल से यहाँ रहते हैं?
हम यहाँ सर उमड़े हैं। हाँ हाँ जन्म से है।
जन्म यही है। अब कहा जा रहा है कि घर खाली कर दीजिए, घर वक्फ बोर्ड कह रहा है कि हमारी जमीन है, तो क्या मन में चल रहा है?
हम कौची करेंगे सर?
ये हमारे चाचा जी हुए हैं, इनका जमीन जानते हैं, हथिया लिया है दो हाथ, कोली छोड़ के अभी भी देख सकते हैं।
हम हमरा कुछ ना बनता है। हवा जमाना।
उसका शुरू से आज से 10-20 वर्ष पहले इनको जेल बैठा के थाना में पैरवी करके वो जखनी उसको बोलो कि डीएम सीएम के गाय भैंस खिलाता था, जब भी उनको थाना में डाल के।